Hello everyone, welcome to BriFuture. मेरा नाम प्रिंस चौबे है और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UK के द्वारा एक अच्छी गुड न्यूज़ आई है specially for India and other countries. तो उस बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि यहाँ पे क्या बातें इंपॉर्टेंट हैं हमारे लिए जानना आज की क्लास में। तो उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि पर डे जो वीडियो का अपडेट है टाइम टू टाइम आप तक पहुँचता रहे ऐसे ढेर सारी वीडियो का, राइट। यहाँ पे जैसा आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं हेडिंग क्या है, UK to add Covaxin to approved list from November 22। यानी अब एक बड़ी न्यूज़ ये आ चुकी है कि जो UK ने ये अप्रूव कर दिया है कि जो Covaxin है, India की जो vaccine है Covaxin भारत बायोटेक के द्वारा जो बनाई गई है, उसको UK ने अब अप्रूव कर दिया है। अब वहाँ पे कोई अगर इंडियन UK के अंदर जाता है तो उस पर कोई बैन नहीं लगेगा, ना उसको सेल्फ आइसोलेशन में रखा जाएगा। तो जैसा कि आपको पहले से पता है कि अभी Covaxin को कुछ दिन पहले WHO ने, World Health Organisation ने उसको अप्रूवल दे दिया था कि Covaxin का जो यूज़ है वो इमरजेंसी के लिए यूज़ में लाया जा सकता है, यानी उस पर एक मान्यता मिल गई थी। उसके बाद उसको फॉलो करते हुए UK ने भी क्या कर दिया है कि Covaxin को मंजूरी दे दी है, राइट। उसके पहले एक थोड़ा सा विवाद भी हुआ था कि जो भी व्यक्ति India से या जो भी व्यक्ति covishield लगा के अगर आता है तो उसको टेन डेज जो है आइसोलेशन में रहना पड़ेगा। तो ये सारी बातें बीच में निकल के आई थी। उसके बाद फिर India ने कुछ एक्शन भी लिया था, इसके खिलाफ काफ़ी आवाज़ उठाई थी। उसके बाद से क्या हुआ था या क्योंकि India के अंदर क्या है कि सबसे ज़्यादा लोगों ने covishield vaccine ली है, उसके बाद जो है Covaxin ले रखी है, तो अब वो भी क्या कर सकते हैं, UK में ट्रेवल कर सकते हैं। The UK government has said that India Covaxin will be added to the list of approved COVID-19 vaccine for international travellers from November 22nd, right? अच्छा, उसकी अगर हम बात करें, अगर हम बात करते हैं covishield की बात करते हैं, तो covishield जो है एक ऑक्सफोर्ड जो यूनिवर्सिटी है उसके द्वारा ये फार्मूला तैयार किया गया था, जिसे हम कहते हैं AstraZeneca AstraZeneca covid nineteen vaccine भी कहते हैं। तो उसका जो फार्मूला है वो इंडियन India में मतलब यूज़ करके जो है covishield बनाया गया है। तो ये भी आपको ऑलरेडी पता होगा इन सारी बातों को लेकर। तो ये मोस्टली जो कंट्री है वो उसको अप्रूवल ऑलरेडी दे रखी है कि जो भी covishield लिया है वो उनकी कंट्री में ट्रेवल कर सकते हैं। अब UK भी दे चुका है, राइट। उसके अगर हम साथ साथ बात करें China की जो जो vaccine है Sinovac और Sinopharm, उसे WHO ने इमरजेंसी यूज़ के लिए अप्रूवल दे दिया है। अब UK ने भी क्या किया है, सेम स्टेप उठाते हुए इसे अप्रूवल दे दिया है China की vaccine को। तो अगर देखा जाए इसका एक बड़ा फ़ायदा होगा जिन्होंने China जो चाइनीज़ vaccine ले रखे हैं, जैसे अगर हम बात करें यूनाइटेड अरब अमीरात की बात करें, मलेशिया की बात करें, वहाँ के लोगों के लिए काफ़ी एक बड़ा बेनिफिट होगा UK में ट्रैवल करने के लिए, क्योंकि वहाँ ज़्यादातर जो चाइनीज़ vaccine है उसका यूज़ किया गया है, ठीक है। तो ये एक तरह से जो स्टेटमेंट है उन्होंने दी, दी है जो भारत में जो हाई कमिश्नर है ब्रिटिश के, अगर हम बात करें एलेक्स एलाइस की, जो क्या है ब्रिटिश हाई कमिश्नर है India में, उन्होंने ये बोला है कि from twenty second November travellers fully vaccinated with COVID nineteen vaccine recognised by WHO Covishield. तो ये सारी बातें उन्होंने बता रखी है, राइट।
अच्छा, UK गवर्नमेंट ने एक जो रूल जो सिंप्लीफाई, एक और भी रूल सब सिंप्लीफाई किया है कि जो व्यक्ति अंडर एटीन ईयर्स है वो उनके लिए कोई भी बैन नहीं लगेगा, वो एक तरह से फुल्ली वैक्सीनेटेड माने जाएंगे, वो इजीली वहाँ पर ट्रैवल कर सकते हैं, उनको सेल्फ आइसोलेशन में रहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जैसा कि इसके पहले बताया गया था। तो ऐसे में जो अंडर एटीन ईयर्स है उनके लिए अभी जो है UK ट्रैवल करना काफ़ी आसान अब हो जाएगा, उनको कोई दिक्कत वहाँ पे नहीं है। तो ये सब कुछ एक तरह से पूरा एक ब्यौरा था जो मैंने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you so much.